नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel Manish Veerji technical में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके सामने फिर से एक नई वीडियो लेकर आए हैं, जिसके माध्यम से हम आपको बताएंगे कि 16 एम्पेयर के एक switch है दोस्तों, और एक सॉकेट है, और एक 6 एम्पेयर का switch और एक 6 एम्पेयर का सॉकेट है। तो दोस्तों, इसका कनेक्शन किस प्रकार किया जाता है वो हम आपको हमारी वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। दोस्तों, ये दस चार की सादा प्लेट है, जिसमें हमने एक तो 16 एम्पेयर का सॉकेट, एक switch और एक 5 पिन सॉकेट 6 एम्पेयर का और एक 6 एम्पेयर का switch हमने कनेक्ट किया है। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि लोगों को इस तरह के बोर्डों की ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि दोस्तों अक्सर घरों में चलने वाले चक्के या फिर कुट्टी काटने वाली मशीन के लिए हमें एक बोर्ड की आवश्यकता होती है। आप फ्रिज भी इसमें कनेक्ट कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों अगर सिंगल पावर बोर्ड लिया जाए तो वो हमारे लिए तो अच्छा होगा, लेकिन दोस्तों अगर उसमें साथ में ही एक 6 एम्पेयर का सॉकेट जो बास चार्ज वगैरह करने या मिक्सी वगैरह चलाने के लिए काम में आए, तो इसके लिए ऐसे बोर्डों की आवश्यकता होती है। तो देखिए दोस्तों, स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा होगा, एक switch है, एक 6 एम्पेयर का सॉकेट है दोस्तों, और दो पावर के switch सॉकेट है। तो इनका कनेक्शन एक दूसरे के साथ कैसे करते हैं, तो इसका समाधान हमारे वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि जब भी हम आपके सामने नए नए वीडियो लेकर आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम 16 एम्पेयर का जो सॉकेट और switch है उनके लिए कनेक्शन करने के लिए बरोबर का वायर कट कर लेते हैं। सबसे पहले हम दोस्तों switch का कनेक्शन एक दूसरे के साथ करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों हम ढाई एम एम के का वायर लेते हैं और उसे हम एक दूसरे पॉइंट के साथ कनेक्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, कॉपर का वायर है जिससे हम एक तो 6 एम्पेयर का switch और एक 16 एम्पेयर का switch है, दोनों का कनेक्शन एक दूसरे के साथ करते हैं। क्योंकि दोस्तों दोनों switch हैं, दोनों स्विचों से दोनों सॉकेटों को ऑफ करना होता है। तो पावर का जो switch है उसे हम पावर सॉकेट को बंद करने के लिए, चालू करने के लिए काम में लेंगे, और जो 6 एम्पेयर का switch है दोस्तों उसे 6 एम्पेयर के जो सॉकेट है उसके साथ हम कनेक्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमने switch को कनेक्ट कर दिया है। तो switch से हमने फेज पॉइंट कनेक्ट किया है। अब हम 5 पिन सॉकेट के जो न्यूट्रल का पॉइंट है दोस्तों, उसको हम दूसरे 5 पिन सॉकेट जो पावर का है उसके साथ हम कनेक्ट कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, switch का और सॉकेट का हमने कनेक्शन कर दिया है। अब हमारे सामने कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा होगा, दो पॉइंट बचे हैं दोस्तों। तो एक तो 5 पिन सॉकेट का पॉइंट है 6 एम्पेयर का, और एक 16 एम्पेयर का 5 पिन सॉकेट है। तो 6 एम्पेयर के switch और 6 एम्पेयर के सॉकेट के साथ जो एक एक पॉइंट बचा है उसे हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर लेंगे। तो switch का तो ऊपर वाला पॉइंट दोस्तों और सॉकेट का जो एक पॉइंट बच रहा है उसके साथ हम switch का कनेक्शन कर देंगे।
तो देखिए दोस्तों, switch के ऊपर वाले पॉइंट से हमने एक वायर कनेक्ट कर दिया है। अब हम जो सॉकेट है दोस्तों छः एम्पियर का, उसमें जो एक पॉइंट बच रहा है उसे हम उस switch के साथ जो कनेक्ट करना है तो उसका बचा हुआ पॉइंट उसमें कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों इसी तरीके से हम जो पावर के switch सॉकेट हैं तो switch का कनेक्शन जो सॉकेट के साथ करना है तो उसी प्रकार से जो हमने अभी कनेक्शन किया है उसी के माध्यम से रुकी, उसी के आधार पर सेम इस वाले पॉइंट के साथ करना है। तो इसके लिए हम switch के ऊपर वाला पॉइंट में एक वायर कनेक्ट करेंगे। दोस्तों पावर बोर्ड बनाए बनाने के लिए पावर वायर की आवश्यकता होती है, तो इसलिए हम सलाह यही देंगे अगर पावर की चीज़ें आप चलाते हो तो कम से कम ढाई एम एम का वायर पावर बोर्ड में कनेक्ट करें ताकि बोर्ड में कभी भी जलने की शिकायत ना हो। दोस्तों तो देखिए दोस्तों, हमने सोलह एम्पर का जो switch है उसे सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब हम दो मेन लाइन निकालेंगे दोस्तों। तो आपको लगभग लगभग पता ही होगा जो हमारी पूरी पुरानी वीडियो को देख चुके हैं दोस्त। तो एक पॉइंट तो हम switch से बाहर निकालेंगे और एक पॉइंट हम सॉकेट से बाहर निकालेंगे। दोस्तों कनेक्शन ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। अब हम दो मेन वायर निकालेंगे दोस्तों। तो अक्सर परेशानी आती है लोगों को कि मेन वायर कहाँ से निकालें। दोस्तों अगर switch सॉकेट का अगर कनेक्शन हो रहा है तो ऑफिशियली सबको याद रखना है कि एक वायर तो हम switch से बाहर निकालेंगे और एक वायर हम सॉकेट से बाहर निकालेंगे। तो इसलिए हम एक वायर तो हम switch से निकाल लेते हैं दोस्तों, जो हम नीचे वाला पॉइंट दिया वो हमारे लिए फेज का पॉइंट काम करेगा, और एक वायर हम सॉकेट से बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए तो सबसे पहले हमने सॉकेट का कनेक्शन कर दिया है और सॉकेट के लिए हमने मेन वायर लगा दी है। दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल पॉइंट है। अब हम फेज का पॉइंट देंगे। एक वायर हम switch के साथ कनेक्ट करेंगे, हमने पहले भी आपको बताया, अब भी बता रहे दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों हमारे वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको एक एक छोटी मोटी चीज़ों की जानकारी हो सके। जिस किसी भाई को अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों एक किसी भाई का क्वेश्चन था कि भाई आप जो पाइपिंग सॉकेट जो ऊपर अर्थिंग वाला पॉइंट है आप उसको यूज़ क्यों नहीं करते हो। दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि इस वायर का यूज़ बहुत कम हमारे घरों के लिए होता है दोस्तों। पहले इसका यूज़ होता था, लेकिन दोस्तों नॉर्मली अगर देखा जाए, अगर नॉर्मल बोर्ड बना रहे हैं तो आप इसको वायर को कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप खुला छोड़ दीजिए।
तो देखिए दोस्तों, हमने एक एक वायर को ऑलमोस्ट कनेक्ट कर दिया है। दोस्तों अगर आपको लग रहा हो कि सर आप ऊपर वाला पॉइंट भी आप कनेक्ट करके दिखाओ, दोस्तों हम ये भी हम आपको अगली वीडियो के माध्यम से जो भी आने वाली है या आएगी तो उसमें हम आपको वायर कनेक्ट करके बताएंगे, तो आप वहां से भी हमारी वीडियो को देख पाएंगे और सीख पाएंगे। देखिए दोस्तों, हम सीरीज के माध्यम से चेक करके हम आपको बताते हैं। तो जैसे ही हम पॉइंट को फाइव पिन सॉकेट में सीरीज को लगाते हैं दोस्तों, कुछ इस तरीके से नज़र आता है। मतलब जो फाइव पिन सॉकेट है वो पूरी तरह काम कर रहा है पावर वाला। इस तरीके छोटा सॉकेट चेक करते हैं तो उसमें भी दोस्तों लाइट आ रही है। तो दोस्तों हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।